हाई दोस्तों कैसे हैं आप सभी में डॉक्टर आनम जास फिर से अपने यूट्यूब चनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी टीक है मस्त हैं इंजॉइमेंट चल रहा है और साथ में पढ़ाई भी चल रही है तो लीजिए MBA Second Sam के लिए मैं e-commerce मेरा एक बहुत ही इंपोर्टाइंट और बहुत ही फेवरेट सब्जेक में से है e-commerce क्योंकि मेरी प्रीएश्डी भी e-commerce में है तो आप सबसकते हैं मुझे कितना मज़ा आएगा यह सब्जेक्ट पढ़ाते हुए आपको और मैं थोड़ा सा और अच्छा इसमें cover-up कर स जान लेते हैं कि इस सब्जेक्ट के खासियत यह है कि अगर आप केवल यह सब्जेक्ट सीख गए मैं कह रहा हूं कि केवल हम डिजिटल मार्केटिंग और e-commerce के पूरा सारे फंडे सीख गए ना तो Amazon जैसी कंपनी लाखों का पेकेश्डेरी है केवल डिजिटल मार्केटिं होती है e-commerce के कौन-कौन से platform है कितने types हैं कैसे आपको आपकी website बनानी है यह सारे चीज़ें इसके अंदर है कितने का हजारों का खेल लें लापों का खेल लिए करोड़ों का खेलें रोज कितनी कम्पनी केवल digital marketing करके accumulated marketing करके करोड़ों रुपय कमा रहे हैं घर बेटे कमा रहे हैं बिलकुल जैनुन तरीके से आप भी कमा सकते आप भी अगर अच्छे से सीख लिया तो यगिन मानिए आपके एंबिया का पेकेज लाखों में बढ़ जाएगा केवल इस सब्जेक के दम पर आईए देखते हैं इसकी क्यों तारीफ करना हूं इसलिए नहीं कि मेरे एकोमर्स में पीएशडी वल्कि इसलिए कि आज के जो टाइम है ताइम डिजय अधि डिटाव मार्केटिग जबात करेंगे ऐसे रही देख लेते हैं पहले जो पॉइंट आता है इसकी अंदर की टीटल-कॉर्टी क्या है और उसका शींदिकेंस क्या है पहले गूकेश डेफिनेशन देख लेते हैं जैसे हमेशें आपन देखते में आख components sorry digital marketing is the component marketing that use the internet and online based digital technologies such as desktop computers mobile phone other digital media platform to promote produce and products and services sorry product and services अब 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 बुकिश बाद लेकिन अच्छल में होती गया है digital marketing जब हम digital marketing के बात करते हैं अब इसका basic सिखा रहा हूं अगर basic clear हो गया तो यकीन मानिए सारी चीज़े आगे clear होती चली जाएगी जब हम digital marketing के बात करते हैं तो याद रखिए इसके अंदर पहला वर्ड क्या जुड़ा हुआ है डिजिटल क्या वर्ड जुड़ा हुआ है डिजिटल अगर डिजिटल की बात हो रही है इसका मतला उसके अंदर इसके मोबाइल आ रहा है तीवी आपका रेडियो है यह सारी चीज़े इसके अंदर बेसिक लिए और इसके मार्केटिंग का प्रमुप सूर्स क्या है कंप्यूटर मोबाइल कर क्या है इंटरनेट और इंटरनेट के अलावा जो मेजर ली यूज किया जाता है वह है सोशल मीडिया इत्ती बात तो आपन को किया रहो गई है वह सोशल मीडिया यूट्यूब पर आये होगे तो किसी कंपणी का मेरा वीडियो देखने से पहले एड आये होगा ठीक है फेस्बुक पो जाते है है वहां भी एड आज जाता है अजकल तो हर जगे एड का बिलकुल इक्ता बहुचा रहे तो कंप्यूटर और मुबाइल पर वाया इंटरनेट है करके सोशल मीडिया का प्लेट्फोर्म बनाके डाटा एब्सॉप किया जाता है उससे आपको एक एड देखने को बिलता है ख और उतना पढ़ लिया है मार्गेट्न अभी मेंनों मार्गेटिंग काम क्या है influence करना कि वो buy कर सके that is marketing simple है अब जब डिजिटल में से किया जाता है means कि जब उसको influence digitally करा जाता है उसको internet के माध्यम से उसको टीवी के माध्यम से उसको रेडियो के माध्यम से उसको यहां पर ट्रेडिशनल मार्केटिंग यूज नहीं करा जैसे कि advertisement अकबार में जो एड देखते हैं वो ट्रेडिशनल मार्केटिंग है यह डिजिटल मार्केटिंग है दोलों के अंदर डिफ्रेंस आए कि आपन डिटेल में देखेंगे लेकिन अभी आपको केवल बेसिक गीस कर देखें अओच यहां तक समझ में आ गया अंतर आ गया एक है को अंत्र आया है इसलिए दिशे कि नहीं रहा है कोई दिक्कार में पिपीटी में आपको क्लियर हो जाएगा यहां पर क्लियर नहीं हो पा रहा तो क्या है यह ट्रेडिशनल मार्गेटिंग वह डिजिटल मार्गेटिंग गोल्ड एप्रोच हुआ करती थी पहले इसकी बुकिश देख लिए दिजिटल मार्गेटिंग इस्ट्रीम इंपॉर्टेंग टोडेश देख इस हैं फोकॉस अंटर्गेटेड ओडियंस इन ग्लोब रिच अलाइक ट्रेडिशनल मार्गेटिंग ब्रिगिंग हाई रिवेन्यू लिटल इंवेस्में इसलिए बिन मोनिटर्ड देमेश कॉंट् है डिलेड है अब क्या है सुलिज्श अब मेर्य की बात आए था ह मैं जो ट्रेडिश्नल मार्गेटिंग है हमारी वह demande कि सब्सक्ल् Corah है न्यूज़पेपर पर जो हम एड़ देखते हैं वो ट्रेडिशनल मार्केटिंग में आप है लेकिन बड़े-बड़े लगा दिये जाते थे च्राहिए इसके अंदर भी रेडियो आता है इसके अंदर भी टीवी आता है लेकिन अब TV अब केवल digital marketing में अपन ओनलाइन ऐसा concern करते हैं ये भी बात गलत है क्योंकि digital traditional में भी था TV और आज भी है newspaper आते हैं, TV आते हैं, advertisement, magazines आते हैं, इसके अलावा और pamphlets आते हैं, ये सारी traditional marketing की things थी अब जो modern marketing आया है, modern marketing में क्या होता है? आज मान लीजिए मेरे को YouTube पे एड देना है, किस पे एड देना है? YouTube आप देखते हैं ना, जब एड वीडियो शुरू कोने से पहले, तो वो एड आता है, तो जब हम YouTube पे एड लगाते हैं, कोई company एड चलाती है, तो YouTube वाले पूछते हैं वहिया, कि आप जो एड दे रहे हो, क इस customer को दे रहे है, आपका target audience कौन सा है, तो हम कहेंगे वहिया, 20 से 30 साल के बच्चे, उसके बाद पूछेंगे, कहां की reason पूछेंगे, reason यानि की कौन से शेक्र का है, तो मैं कह दूँगा, इंडिया का है, या इंडिया में भी वो नेरो कर सकते हैं, इंडिया में भी राज सकते हैं, age group हो गया, reason हो गया, उसमें आपका budget पूछ लिया जाता है, जो normal चीज़ें हैं, ये पुराने में भी होता था, budget पूछ लिया जाता है, ये तीन एड है, और पहले क्या होता था, अखबार के अंदर एक एड दे दिया, एक page का एड आया, मान लीजिए वो अखबा तक पूछने के लिए, हमको उन 2,00,00 को एड दिखाना है, उसके एड की costing दस लाख रुपे आ रही है, कितना रही है, दस लाख रुपे आ रही है, लेकिन यहीं पर वो एड फेस्बुक, यूट्यूब, 20 पैसा 30 पैसे में एड की सहुलियत देता है, नहीं एक एड देख र तो 80,000 वीवर्स को वो एड दिख जाता है, यह में एड के एवरेज बता रहा है, थोड़ा सा प्लस माइनस हो जाता है, 50 पैसे भी बैट जाती है, लेकिन 20 पैसा इसकी costing आती है, किसकी YouTube गी, आप सोचो 80,000 ओडियंस को आपको एड दिखाना है, जो आपके टार्गेट पर दोजार और वो एक दिन में खतम, आप उसको कुछ भी नहीं हर सकते, मान लिजे उस दिन अकबार का वो वाला पेज किसी ने पढ़ा नहीं, फ्रंट पेज पर आये नहीं, कोई दूसरी न्यूस के उपर कोड़ा रहा या कोई ब्रेकिंग निउस नहीं थी, तो अकबार उस दिन चला नहीं, वो निउस के उपर भी डिपेंड है, उस दिन कोई ब्रेकिंग निउस नहीं आई तो और नहीं भी का, और यहां पर तो एड देखने गया, तभी वो उस पर चार्ड हो, तो यह modern method है, यह modern method में क्या होता है, यह more convenient होता है, more fast होता है, more reliable होता है, और यह YouTube का minimum budget 500 रुपे, Facebook का minimum budget 500 रुपे, Google का minimum budget 500 रुपे, मात्र 500 रुपे मैं, अब अगर मैं अगबार में जाता है, और 500 रुपे ले के जाता है, तो इतना चोटा सा कॉलम मुझे मिलता, जिसमें तीन लाइन लिखने कि हो मेरे को permission देते हैं, और यहां तो को कह रहा है कि वह आप पूरा 15 सेकेट का अपना वीडियो दिखाईए, यहां तो को कह रहे हैं कि हम आपका ब्लॉप का पूरा का इत्तिवड़ी, साइबर इसपेस आपको दे देते हैं, यहां पर आप अपनी होटिंग का एड दिखाईए, तो यह क्या है, ट्रेडिशनल में ज्यादा बढ़िया नहीं से लिखिए, लांग टाइम कर्षेन मनता है, आप इसे लिख लोगे, इसमें इतना परिशान होने वाली बार नहीं है, अब ज verdad junior marketing की process होती थी, किसके अंदर होता है, एक सब्सक्राइब करेंbecue. सेकेंड इस्ट्रेटेजी гसाइड करते हम फरल जना है ओफलाइन जना है ए्टीवी के तुरू जाना है मोबाइई के धुरू जाना यूत्व service persist प्रिपैर किया जाता है फोर्थ उसको उसको पब्लिश का मतलब रिलेमेंट कीवर्ड डालना कितनी बार यूट्यूब यूट्यूब पे कितनी बार कीवर्ड सर्च होते हैं कि माल लेते हैं कि कोई बच्चा MBAано 3 अगर सच करेगा तो ही उसको वह क्योंड गर वो पीज़ीन सच करेगा तो उसको अलक दिखते अगर वह खाने का कोई सीरिल देख रहा होता है तो अलग दिखते हैं यहीं तो है डिजिटल मार्केटिंग का मेन बेलेफिट कि आप टार्गेट कस्टमर तक पहुच पाते हैं तो उसके बाद आप उसको पॉब्लिश करते हैं उसके प्रमोड यानि कि उसका बजट लगा करते हैं और फिर ट्रेक किया जाता है कि आपका एड कि प्र प्रॉब्लम आरी है नहीं देख रहे हैं या उसका हमको मचार शों जाब बहुत कर सकते हैं चमजा कैसे के बाद वापिस से सेंप्रोसेस बार-बार कि जाती है यानिकि one two three four five six seven eight प्रोसेस्ट है total कि मैंने इंडिया के बच्चों के लिए बनाया और मैं देख उसको अमेरिका के बच्च रहें तो वह बले अगवार मेरा किसी काम का नहीं लेकिन यहाँ पर उसके करने का मींस कि वह रिलेवंट टार्गेट और यह ना कोई प्रोग्राम कोई सेल कर रहा हूं माली कोई स्टूडेंट के लिए जैसी यूजी सी नेट का मैंनेजमेंट का कोर्स जैसे बहुत ही जल्द आने वाला है टेक है कि हम यूजी सीनेट की प्रिपरेशन कराएंगे और कर यह बहुंठए मिनेवंबर के द्ilippe इल्द कि यूजी स लिए तो हमसको 1,500 रुपे से जादा है अहाले हुआ यहां पार The का कैक करने का अवसर देती है कि यह अ पॉपलेशन जो 20 से 30 साल की ऐसमें से भी यह जो हमाप की अ Sådana की उसमें से यह यह है यह मद्ये पर कर रही सो है और इसमें सी प्रोप्लेशन यूजी इसी नेट की तयारी कर रही है तो मैं इन्हीं दिखा सकता हूं ऐसे अभूले है ठीक है आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा इसके अलावा अगर आपनको इसमें डिजीटल प्रेक्टिकल भी करना चाहेंगे तो आपको करके बता दूँ मतलब कोई बड़ी बात नहीं है आप भी करना सीख सकते हो बहुत इजी प्रोसेस है यूजर फैंडली प्रोसेस पर अभी आपको में जो में पॉइंट है कि डिजिटल मार्गेटिंग दूनों में से बेटर कौन सा है दोनों के कंपोनेंट्स क्या क्या है और डिजिटल क्रांट्फर्मेशन फ्रेमवर्क यह थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसमें बुकिश ट्योरी जादा दे रखी मैं लिखे लाया हूं ताकि यह वैसे डिजिटल रिवेलुशन का मतलब यह होता है कि जब हम टेक्नलोजी अपलिफ्ट होती है जैसे हम 4G से डारेक्ट 5G में ज चल रहा था उसमें अपडेट हुआ लेगिन रिवेलुशन 3G से 4G आने में हुआ तो यही डिजिटल रिवेलुशन जब टेक्नलोजी अपडेट हो जाती है एकदम चेंज हो जाती है और वह अपलिफ्टमेंट में चेंज होती है वह डिजिटल रिवेलुशन के लादा अनलोग और मेकनिकल डिवाइस यानि कि वह घडी हमारी ऐसे चलती थी कित्रे वजे वह चार वजे है ना तो गडी चलती थी आप डिजिटल मेकनिकल से डिजिटल पर आ गहे है नालोग डिजिटल पर आगे है 1980 से ओंगोइं बताई लिए काई-काई-काई-2004 से भी ऑंगो विच बिगें दे लेटर हाफ ओव दे ट्वेंटी देखो मिने का था ना कहीं ना कहीं 2005 की बात है 20th century यां 1980 की बात कहीं सब्सक्राइब करें 1980 में डिजिटल रिवलीशन हुआ था इंटरनेट के कारेंट विट में रिकॉर्ड किपिंग कंपिटराइज में से अब हम रिकॉर्ड रखने लग गए ते डिजिटल ट्रांस्वर्मेशन फ्रेमवर्क ब्लूप्रेंट ऑफ और और प्रियाशन प्रिय अब यह क्या है डिजिटल रिवेलीशन का मतलब डिजिटल रिवेलेशन का मतलब जो टेक्नोलोजी हम यूज कर रहे थे उससे एक्स्ट्रीम प्रिम चेंग करा और हम किसमें आगए अंधे कंपूटर पर आगए अब रिकॉर्ड्स बुक पीपिंग रिकॉर्ड के लिए को डिजिटल रिवोलुशन बोला गया शुरु कहीं काहीं लिखा है ट्वंटेश सेंचुरी से स्टार्ट टूजन फॉर से स्टार्ट अभी अपने देखा एक बुक्य अंदर नाइटीन एटी लिखा हुआ है तो अपने स्टार्ट हो गया था 2004 तक मान सकते हैं कि एकडम टॉप पर क्रीम पर आ गया था लेकिन अपनेटीन से डिजिटल रिवोलुशन क्या है मेंज कि हम मेकेनिकल साइन को छोड़ते हुए डिजिटल प्रांस्फरमेशन पर आए जितने भी रिकॉर्ट से हैं वह फाइल पेपर से सब्सक्राइब हमने उसको कंप्यूटराइज करा मेक्जिमम मशीन अटमेटिक होना शुरू और यही यूप था कि आर्टिफिचल इंटेलिजेंस की स्टार्टिंग में ठीक है अंडर्स्टेंड डॉमेंड एंड वेब होस्टिंग बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक बीट किया वेबसाइट किसे बख करती है ऐसी बहुत सारे इंट्रेस्टिंग चीज है इस वीडियो के अंदर अपन देखेंगे मतलब सब्सक्राइब के अंदर अपन देखेंगे क्या कि रहा है अंडर्स्टेंडिंग डॉमेंड एंड वेब होस्टिंग मतलब दो पॉइंट अि यानिकि नाम क्या होता है जैसे मेरा नाम आनद वैसे आपका नाम कुछ हो सकता है नाम कमेंट करके बचाना कि मेरा चाहरा आ वहां समझ में अंध्यक होता है नाम किन को लिए किन होता है लेकिन रहे कि दूसरी वाश्या इसे में जाने यहां वुगल का एक्जांपल दिया हुआ आई पडैसे पिर आपको और इसी में बताएं दॉमें क्या कह रहा है वेब होस्टिंग सर्विस इस टाइप इंटरनेट होस्टेग अग्या नाम है वेट रेफिट एंटरनेट एड्रेस इंटरनेट एड्रेस को डॉमें गोलते हैं बॉमें डॉमें नेम इस लोकेशन ओप वेबसाइट फॉर एग्जामपल डॉमें नेम इस गूगल डॉट कॉम पॉइंट ऑफ पी अड्रेस यह इसका अड्रेस गूगल का 216.58 216.164 जनरली हम उसको इसको करने के लिए किस नाम से गॉगल अगर मैं बोलाओ 216.58.216.164 तो यह लॉग स्ट्रिंग अप यहां पर दो चीज़े हैं पहला तो है क्या है कि डॉमेंट तो यह होता है हमारा आई-पी अड्रेस यह कहां जरूरी है जब हम कोई website बनाते हैं तो सर यह website क्या होती है बिल्कुल basic से बता रहा हूं website क्या होती है website एक तरीके का आपका घर है कहां पर? internet क्या है? घर है बेने इसको घर क्यों बोला क्योंकि आप जो भी चीज इसमें रखना चाहते हैं वही चीज यहां पर रहेगी बाकि कोई भी चीज आपके यहां पर रहने वाली नहीं तो क्या है एक जब हम website create करते हैं वो web pages create होता है coding के दूपे आगे आपन देखेंगे कि कौन से software उसमें ले जाते हैं तो उसके लिए हमको उस घर को एक एड्रेस देना होगा means कि यह सर्वर है ठीक बहुत बड़ा सर्वर का यह आपको समझ लिए क्लाउड है इस क्लाउड में डिफ्रेंट ब्लॉक बने हुआ है यह एक एक्जाम्पल के लिए बता रहा हूं मैं है इसको इसमां समझ लेना वही यह से ही होता है उससे काफी कॉंप्लेक्स होता है कि अगरे यहां पर ने 15 ब्लॉक बना दी चार पंचर साथा अटनू दस गयरा बारा तेरा चुगा पंद्द अब पहला ब्लॉक यदि में किसी को आवंटिक करता हूं किसी का घर बनाते हैं तो इसका यहां पर नामकरण हो और address यह है तो पहला प्लोंग किसी को जाएगा दूसरा किसी को जाएगा तीसरा किसी को जाएगा यह जो numbers है यही बड़े बड़े number है यहीं तो google का number है क्या 216.58 216.164 यह उसका इस घर का proper address है लेकिन हम उससे नहीं जानते हम किस से जानते हैं इसको www.google.com किस से जानते www.google.com तो तो यह क्या हो रहा है हाँ तो google.com पे अपन ने क्या देखा पहले अड्रेस पर आपन तो देखा कि यहां पर क्या हुआ कि one number पर अपन Google.com ले लेते हैं ठीक है से करें पर मालोगी यहां पर सेकेंड एड्रेस अलोट हुआ है यह बिंग को हुआ है यह जो इस्टोरेज प्रोवाइड हो रही है क्या बोलते हैं वैब होस्टिंग यानि उस क्लाउड पे मेरे एक घर की स्पेस मुझे अलोट हुई है वो कहलाती है वेब होस्टिंग और जो घर का एड्रेस है वो कहलाता है बहुत सिंपल है जैको कितना मुश्किल नहीं आप य नंबर की जगी इसको यह लिख दिया डबलु डबलु क्या है यह डबलु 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 एक अमेरिका की संस्था है जो एंजियों की तरह बाग करती है इसका फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब यह हमें स्कूल